हेलो व्यूअर्स, दिल्ली वाला एजुकेशनल चैनल आपका स्वागत करता है। आज मैं आपको Static Gk का रिवीजन करवाऊंगा। आपका ये सिस्टम रहेगा 19 दिसंबर, 18 दिसंबर और 17 दिसंबर से जो भी Static Gk बनते हैं, ताकि आप डे टू डे रिवीजन करके चीज़ों को जो आप भूलते जा रहे हैं, बशर्ते आपने पढ़ रखा होगा बट फिर भी भूलते जा रहे हैं, तो उसको मेरा काम रहता है फिर से याद करवाना। आइए आज बात करते हैं। लाइक शेयर सब्सक्राइब तो आप करते ही रहेंगे, ठीक है ना। 19 दिसंबर वो आपके मन पे है, लाइक शेयर सब्सक्राइब, मेरा कोई ज़बरदस्ती नहीं रहेगा यहाँ पर। यहाँ देखिए 19 दिसंबर 1961, आज ही के दिन 1961 में गोवा को आज़ाद करवाया गया पुर्तगालियों से, और पुर्तगालियों का शासन वहाँ पर साढ़े चार सौ साल चला था, ये ध्यान रखेंगे, ठीक है। और ये बात आप याद रखिए कि 19 दिसंबर को goamuktidiwas मतलब goaliberationday मनाते हैं इंग्लिश में। इसके बाद एग्जामिनर समझ रहा है कि 19 दिसंबर लगभग 60% स्टूडेंट्स को पता है, वो थोड़ा अपडेट कर रहा है अपने आप को, पूछ रहा है आपसे कि गोवा सबसे पहले जब ये आज़ाद हुआ था पुर्तगाली से, तब तो इसको केंद्र शासित प्रदेश में शामिल किया गया था, मतलब गोवा और उसके साथ साथ दमन दीव को, दो जो जगह हैं उनको केंद्र शासित प्रदेश में शामिल किया गया। उसके बाद आपसे पूछेगा कि गोवा का एक्चुअल में गोवा राज्य कब बना या फिर गोवा का एक्चुअल में गठन कब हुआ, फाउंडेशन या एस्टैब्लिशमेंट, तो ये याद रखेंगे 30 मई 1987, 1987 में ये भारत का 25वां स्टेट बना है, ट्वेंटी फिफ्थ स्टेट्स। टीसीएस आपसे यही पूछ रहा है, आपसे पूछ लेगा गोवा कौन से नंबर का स्टेट बना है भारत का, तो 25वां स्टेट। हर एक लाइन पे याद रखेंगे बात को। उसके बाद गली में कुछ यहाँ पर बेचने आया है तो थोड़ा बहुत आवाज़ जा सकता है फ्रेंड्स, उसके लिए सॉरी, बट आप अपना फोकस बनाए रखें यहाँ पर। चलिए 19 दिसंबर को ही 1925 में काकोरी कांड के जो भी लोग थे, जो क्रांतिकारी थे, उनमें से 4 क्रांतिकारियों का नाम मुख्य रहता है और इन्होंने ही काकोरी कांड किया था। कि या इन्होंने ये बताया था कि काकोरी कांड से मैं आम जनता को कोई नुकसान नहीं पहुंचाना चाहता हूं, बल्कि शासन के विरुद्ध, मतलब अंग्रेजों के विरुद्ध हम लोग ये क्रांतिकारी गठन बनाया हमने और क्रांति हम कर रहे हैं। ध्यान दीजिएगा यहाँ पर 19 दिसंबर को 3 लोगों को फांसी दिया गया, 3 लोग शहीद हुए। उनका नाम देखिए ध्यान से, राम प्रसाद बिस्मिल, अशफाक उल्लाह खान और रोशन सिंह। चौथा नाम जो आता है राजेंद्र नाथ लाहिरी, थोड़ा सा फोन नीचे कर देता हूं आपके लिए। चौथा नाम आता है राजेंद्र नाथ लाहिरी को 2 दिन पहले ही फांसी दे दी गई, इनके उग्र जो इनका विचार था उसके कारण से। गोंडा जे, जेल में इनको फांसी दिया गया, यूपी के गोंडा जो जेल है वहां पर फांसी दिया गया था। लेकिन आपको लग रहा है कि ये 4 नाम बता दिया, ऐसे कहानी कह रहा है, लेकिन दोस्त मैं आपको बता रहा हूँ कि एग्जामिनर अपडेट हो गया है। टीसीएस आपके क्या ध्यान रख रहा है कि आप चीज़ों को कितने गहराई से पढ़ रहे हैं। अब आपसे यहाँ पर पूछेगा क्वेश्चन बना के कि काकोरी कांड या kakoritrainaction, अभी फिलहाल में इसका करंट अफेयर में नाम चेंज हुआ है, काकोरी कांड को यूपी गवर्नमेंट ने kakoritrainaction कर दिया है। तो सवाल आपसे ये पूछेगा कि kakoritrainaction में 4 क्रांतिकारी थे, उनमें से एक क्रांतिकारी जिनको मतलब जो नियत समय था उससे दो दिन पहले ही फांसी दी गई थी, उनका नाम क्या है? तो राजेंद्र नाथ लाहिरी। या फिर किसी तीन का नाम दे के एक का नाम पूछ लेगा। तो इसका मतलब क्या हुआ कि आपको चारों नाम याद होना चाहिए। फिर से देखेंगे, राम प्रसाद बिस्मिल, अशफाक उल्ला खां, रोशन सिंह और राजेंद्र नाथ लाहिरी। काकोरी ट्रेन एक्शन में चार क्रांतिकारी को फांसी दी गई थी। इसके बाद आते हैं 18 दिसंबर 2000 से हम अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस मनाते आ रहे हैं, internationalmigrantday. इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि इतनी बार छपा क्वेश्चन मैं आपको नहीं बता सकता। इसके साथ साथ अब अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस आपने देखा कि 18 दिसंबर को मनाते हैं, 2000 से मनाते आ रहे हैं। तो प्रवासी भारतीय दिवस को ध्यान से देखेंगे, 9 जनवरी को मनाते हैं। क्यों? क्योंकि साउथ अफ्रीका से, दक्षिण अफ्रीका से भारत आए थे गांधी जी 1915 में 9 जनवरी को, इसलिए rastriyapravasidiwas एनआरआई डे मनाया जाता है। और अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस आपको पता है 18 दिसंबर को मनाते हैं। इसके बाद 18 दिसंबर को ही 2014 में G S L V mark three, M K three भी बोलते हैं, मार्क थ्री भी बोलते हैं, ये लॉन्च व्हीकल है, इसको लॉन्च किया गया था, शुरू किया गया था G S L V mark three को, किसके द्वारा? इसरो के द्वारा। अच्छा, लेकिन ये तो G S L V mark three है, मतलब जी एस एल वी का तीसरा सीरीज है। आपसे नॉर्मल जी एस एल वी पूछा जाए तो बताइएगा कि 2001 में इसको शुरू किया गया था जी एस एल वी को 2001 में, लेकिन मार्क थ्री 2014 में याद रखेंगे। ऐसे भी याद रख सकते हैं, जब मोदी की सरकार बनी तब G S L V mark three. इसके बाद इसरो का गठन जान लीजिए, क्योंकि इसरो ने सब काम किया है। तो 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर, बहुत बार पिछले Static Gk उन्होंने बता रखा है, मेरा काम ही रहता है रिवीजन करवाना। तो 15 अगस्त 1969, 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर, साथ साथ बोलेंगे तो और ज़्यादा आपको लंबे टाइम तक याद रहेगा। वर्तमान में इसके चेयरमैन अध्यक्ष कौन है? एस सोमनाथ हैं। अभी अभी एक एग्जाम हुआ था कुछ दिन पहले, उसमें पूछा सवाल कि एस सोमनाथ अभी तो इसरो के चेयरमैन हैं, लेकिन इससे पहले वो किस चीज़ के चेयरमैन थे, ऐसा सवाल पूछ दिया। तो अब देखिए कैसे कैसे सवाल पूछ रहे हैं एग्जामिनर आजकल, इसीलिए मैं अपडेट करना चाहता हूँ आपको। तो आपको बताना है कि विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर में जो लॉन्च व्हीकल था उसके प्रोजेक्ट डायरेक्टर रहते थे ये पहले से एस सोमनाथ। इसके बाद विक्रम साराभाई एक ग्रेट साइंटिस्ट थे, तो इनको फादर ऑफ इंडियन स्पेस कहा जाता है, है ना, भारतीय अंतरिक्ष के जनक माने जाते हैं विक्रम साराभाई, इनको आप जानेंगे ध्यान से। और विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर जो पहले, इसके पहले जो मतलब प्रोजेक्ट डायरेक्टर थे एस सोमनाथ थे। ये क्वेश्चन पूछा गया है कि वर्तमान में चेयरमैन है इसरो के एस सोमनाथ, लेकिन इससे पहले वो क्या थे? तो अब देखिए आता हूं मैं 17 दिसंबर पे, क्योंकि 18 दिसंबर का करंट अफेयर मैंने बता दिया है, ठीक है, ओके। 17 दिसंबर 1927 में देखिए थोड़ा सा मिट गया है, कोई बात नहीं, मैं बोल दूंगा। अब अभी अभी मैंने बताया था कि 19 दिसंबर को 3 लोगों को फांसी दी गई थी और 2 दिन पहले ही राजेंद्र नाथ लाहिरी को फांसी दे दिया गया था, इसलिए 17 दिसंबर में ये Static Gk फिर से बन गया। राजेंद्र नाथ लाहिरी को फांसी दिया गया या शहीद हुए, गोंडा के जेल में लिखा हुआ है। काकोरी कांड का अब नाम काकोरी कांड नहीं है, अब kakoritrainaction है इसका नाम, ठीक है। उसके आगे बढ़ेंगे फिर से 17 दिसंबर का ही Static Gk अपडेट करेंगे। 17 दिसंबर में ही 1928 में सॉन्डर्स को गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। सॉन्डर्स की हत्या क्यों की गई थी? क्योंकि इसने लाठी चार्ज करवाया था लाला लाजपत राय पर और साइमन कमीशन के विरोध में लाला लाजपत राय विरोध कर रहे थे। तो लाला लाजपत राय की मृत्यु हो गई लगभग एक महीने इक्कीस दिन बाद। इसका बदला लेने के लिए सॉन्डर्स की हत्या कर दी गोली मारकर और क्रांतियों में एक अलग तरीके का विचार आया उस टाइम उसके बाद से। तो आप यहाँ पर देखेंगे कि सॉन्डर्स की हत्या कब हुई? 1928 और साइमन कमीशन भारत में कब आया? 1928 में ही। एक सवाल आपसे और पूछ सकता है कि साइमन कमीशन कब भारत में कब आया था? तो 1900 मतलब शुरू कब हुआ था वहाँ से चलना? तो 1927 बताया जाता है इसमें और 1928 में भारत में आ गया था, ये बात को आप ध्यान रखेंगे। इसके बाद एक और इंपॉर्टेंट बात 17 दिसंबर 1931 में कोलकाता में भारतीय सांख्यिकी संस्थान की स्थापना हुई, Indian Statistical Institute I S I Indian Statistical Institute. इसकी नींव किसने रखी? प्रशांत चंद्र महालनोबिस, पीसी महालनोबिस, बहुत बड़ा नाम है स्टैटिस्टिक्स में इसका, इनका, इंडिया में। अब इनका बर्थ जो हुआ है, जन्म जिस दिन हुआ था उनतीस जून को, उसी दिन हम राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस मनाते हैं, नेशनल स्टैटिस्टिक्स डे मनाते हैं। कितना चीज मैं जोड़ के आपको बता रहा हूँ। अब क्या है, एग्जामिनर बहुत अपडेट रह रहा है, मैं बार बार आपको बता रहा हूँ, एक चीज जानने से काम नहीं चलेगा। आपको ये भी जानना पड़ेगा कि भारतीय सांख्यिकी संस्थान मतलब इंडियन स्टैटिस्टिकल इंस्टीट्यूट का गठन कौन से शहर में हुआ था पहली बार, तो कोलकाता। कब हुआ था? 1931। 17 दिसंबर नहीं याद करेंगे कोई दिक्कत नहीं है, ये तो मैंने कंपैरिजन के लिए आपको बताया है कि आज इस तरीके से रिवीजन कर लेंगे हम इनका। पीसी महालनोबिस के डेट ऑफ बर्थ के कारण जिन्हों मतलब इनका जिस दिन जन्म हुआ था उस दिन हम राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस मनाते हैं, नेशनल स्टैटिस्टिक्स डे। कितनी बार छपा है क्वेश्चन पूछो मत। तो मेरा काम रिवीजन करवाना रहेगा और आपका काम रहेगा लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना। थैंक यू दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद वीडियोस देखने के लिए। Once again thank you.